नमस्कार साथियों, मेरा नाम है आर के सिंह। SANSKRITI IAS के यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज के एपिसोड में एक बड़े ही गंभीर और महत्वपूर्ण मुद्दे की चर्चा करने वाले हैं। ये जो मुद्दा है ये जुड़ता है भारत एवं फ्रांस से। हाल ही में बात करें तो एक न्यूज इस समय चर्चा का विषय बनी हुई है, जिसके संदर्भ में ये कहा जा रहा है कि फ्रांस अब वो करने जा रहा है जो आज तक नहीं किया। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण एक नाम आ रहा है भारत के जो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं अजीत डोभाल का। और यही कहा जा रहा है कि जब से फ्रांस के राष्ट्रपति भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार से मिले हैं तब से उन्होंने इस तरह का फैसला ले लिया है जो अब तक फ्रांस ने नहीं लिया है। इसी कारण से ये मुद्दा चर्चा का विषय बना हुआ है। तो देखेंगे कि आखिर ये पूरा मामला है क्या, इससे जुड़े हुए जो भी महत्वपूर्ण पहलू होंगे उन पर भी चर्चा करेंगे। आखिर इस पूरे मामले से भारत का क्या लाभ है या फ्रांस इससे क्या लाभ प्राप्त करना चाहता है, इसका प्रभाव वैश्विक स्तर पे क्या देखने को मिलेगा, ये सारे बिंदु होंगे जिन पर हम चर्चा करने वाले हैं। चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आखिर ये जो न्यूज है ये न्यूज है क्या, क्यों चर्चा में है, ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो भारत और फ्रांस के बीच में जो नज़दीकियां हैं वो लगातार बढ़ रही हैं। दोनों देशों के बीच में जो अंतर्राष्ट्रीय संबंध है वो लगातार एक ऊंचाई छू रहे हैं और इसका ताज़ा कह सकते हैं कि उदाहरण अभी हाल में देखने को मिला है, जिसके संदर्भ में ये कहा जा रहा है कि भारत और फ्रांस के बीच में जो बढ़ती रणनीतिक साझेदारी है उसको रेखांकित करने वाला एक महत्वपूर्ण कदम हाल में देखने को मिला है। फ्रांस की जो कंपनी सफरान है, ये एक बड़ा कह सकते हैं कि फ्रांस का ग्रुप है जो मूल रूप से देखें तो सैन्य उपकरण बनाता है। इसी के संदर्भ में न्यूज है कि फ्रांस की कंपनी सफरान ग्रुप ने भारत में फ्रांस के बाहर अपनी पहली सैन्य प्लेटफॉर्मों के लिए सेंसर और महत्वपूर्ण जो इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट्स हैं उनके निर्माण के लिए भारत में एक रक्षा इलेक्ट्रॉनिक्स सुविधा स्थापित करने के लिए योजना बना चुका है और अब ये अंतिम पड़ाव में है। इसका मतलब फ्रांस क्या करेगा कि अब भारत में रक्षा इलेक्ट्रॉनिक सुविधा स्थापित करेगा, अपनी एक यूनिट स्थापित करेगा जिसके द्वारा क्या किया जाएगा, डिफेंस इलेक्ट्रॉनिक्स से जुड़े हुए जो भी पार्ट्स होंगे उनका निर्माण किया जाएगा। इसमें ये अलग बात है कि अभी तक इस पूरे मुद्दे में जो भारत का कौन सा प्लेस होगा, कौन सा स्थान होगा, कौन सा राज्य या शहर होगा जहां पर ये फ्रांस की इकाई स्थापित की जाएगी, इसका निर्धारण नहीं हुआ, बाकी सारी चीजें तय कर ली गई हैं। थोड़ा सा इस मामले को और डिटेल में हम समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, भारत के राष्ट्रीय कह सकते हैं सुरक्षा सलाहकार हैं अजीत डोभाल।
बड़े ही कह सकते हैं कि मर्मज्ञ व्यक्ति हैं, अनुभवी व्यक्ति हैं और ख़ास तौर पे अगर सुरक्षा की जहां बात होती है वहां डोभाल का कोई तोड़ नहीं है। और डोभाल जैसे भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर है, जहां भी अपनी बात रखते हैं बड़े ही प्रखरता के साथ रखते हैं, मजबूती के साथ रखते हैं और अपने अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को विकसित करने में जयशंकर का इस समय महत्वपूर्ण योगदान है। वैसे ही भारत की चाहे राष्ट्रीय सुरक्षा की बात हो, आंतरिक सुरक्षा की बात हो या फिर दूसरे देशों के साथ सैन्य जो भी सहयोग है उन पर बात हो, वहां डोभाल अपनी बात मनवा कर रहते हैं। और हाल ही में जो भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल है और जो फ्रांसीसी राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन है, इनके बीच कह सकते हैं कि कूटनीतिक बातचीत हुई और फ्रांस के जो राष्ट्रपति हैं उनके सलाहकार इमैनुअल जो बोने हैं, उनके मुख्य जो सैन्य सलाहकार फेबियन मेंडन हैं, इनके बीच दो दिवसीय रणनीतिक वार्ता संपन्न हुई। ये जो वार्ता है ये क्या है कि 30 सितंबर से और 1 अक्टूबर के बीच में संचालित हुई और इस दौरान फ्रांस ने भारत के साथ उन्नत कह सकते हैं कि सामग्री और धातु विज्ञान पर साथ मिलकर काम करने पर सहमति जता दी है। यही सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा है। इसमें यह भी कहा गया है कि दोनों देश मिलकर क्या करेंगे कि जो उन्नत सामग्री है, जो धातु विज्ञान है, जो कि क्या होता है कि मूल रूप से जो सैन्य और नागरिक जो इंजन होते हैं, खासतौर पे जो आ, कह सकते हैं प्लेन बनते हैं, उनमें इनका उपयोग किया जाता है। इनसे जुड़े हुए जो भी पार्ट्स होते हैं, इंपॉर्टेंट जो पार्ट्स होते हैं, उसके निर्माण की ये कुंजी है उन्नत सामग्री और धातु विज्ञान। मेटलर्जी साइंस होता है, जिसके तहत क्या है कि विभिन्न जो मेटल्स होते हैं जो खास तौर पे सैन्य उपकरणों में इस्तेमाल किए जाते हैं। आप जानते होंगे कि जो भी डिफेंस में मिसाइल्स हैं या अलग-अलग फाइटर जेट्स हैं, जिस धातु से बनते हैं वो बड़े ही उच्च तकनीक वाले होते हैं, काफ़ी महंगे होते हैं, काफ़ी आर एन डी करने के बाद उन्हें निर्मित किया जाता है। इसीलिए कहा जाता है कि जो अमेरिका है उसके पास इस तरह के फाइटर जेट हैं या डिफेंस जो उपकरण है वो अभी तक बहुत सारे जो देश हैं उनको वो जानते भी नहीं हैं। इसी कारण से भारत के द्वारा क्या है कि इस विषय पर अब खास तौर पे ध्यान दिया जा रहा है और अलग-अलग देशों के साथ इस प्रकार के विभिन्न जो रिसर्च है, जो आर एन डी है और इससे जुड़े हुए जो विभिन्न कह सकते हैं वैज्ञानिक अनुसंधान है, उसको करने के लिए उन देशों के साथ सहयोग पर बातचीत चल रही है। इसी क्रम में ये पहला कह सकते हैं या कह सकते हैं अगला ये एक उदाहरण है जो कि फ्रांस के साथ किया जा रहा है, खास तौर पे उन्नत सामग्री और मेटलर्जी साइंस के ऊपर, जिसके द्वारा क्या किया जा सके कि इसमें नागरिक इंजन के पार्ट तो बनाया ही जाए, बल्कि डिफेंस जो कह सकते हैं कि इसमें फाइटर जेट होते हैं उनके इंजन के पार्ट भी बनाए जा सके। इसके लिए खास तौर पे दोनों देशों के बीच में एक कह सकते हैं कि सहयोगात्मक पहल प्रारंभ हुई है। फ्रांस ने कहा है कि भारत में अपनी पहली रक्षा इलेक्ट्रॉनिक इकाई स्थापित वो करेगा।
और ये भारत पहले, इसमें अगर बात करें तो France पहली बार ऐसा कुछ कर रहा है, इसीलिए ये कहा जा रहा है कि पहली बार France इस तरह का कोई कार्य करने जा रहा है कि पहली रक्षा इलेक्ट्रॉनिक्स इकाई डिफेंस, कोई भी देश अगर अपनी कोई रक्षा इकाई दूसरे स्थान पे स्थापित कर रहा है तो इसके पीछे आप समझ सकते हैं कि वो बहुत सारे तथ्यों पर विचार किया होगा, विश्लेषण किया होगा, क्योंकि ये मुद्दा कहाँ से जुड़ता है, डिफेंस से जुड़ता है। तो कुछ सोच समझ कर ही क्या है कि France भारत में अपनी इकाई स्थापित करने जा रहा है। इसमें अगर एक्सपर्ट की माने, विषय जो विशेषज्ञ हैं उनकी माने, तो उनका ये कहना है कि यह दोनों देशों के बीच में जो रणनीतिक संबंध है उसके एक ऊंचाई पर पहुंचने के संकेत हैं और इसी कारण से ये जो मुद्दा है ये चर्चा का विषय बना हुआ है। कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करते हैं। तो देखिए, जो फ्रांसीसी रक्षा समूह सफरान ग्रुप्स है, इसने भारत में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल से भी कई मुद्दों पर बातचीत की है। भारत के लिए उच्च और कह सकते हैं कि अंतः प्रौद्योगिकी को अवशोषित करने के लिए भारतीय उद्योग के लिए विमान इंजन के प्रमुख भागों को फोर्जिंग कास्टिंग के साथ उनके लिए उन्नत धातु विज्ञान पर ज्ञान से संबंधित जो भी रिसर्च हो सकते हैं, जो अनुसंधान हो सकते हैं, उस पर क्या है कि सफरान जो ग्रुप है ये भारत की मदद करेगा। इसके अलावा अगर सफरान की बात करें तो जो सफरान है इसने भारत में एक रक्षा इलेक्ट्रॉनिक सुविधा स्थापित करने की अपनी योजना का खुलासा किया कि हम भारत में क्या करेंगे, इस तरह की एक डिफेंस से जुड़ा हुआ इलेक्ट्रॉनिक्स यूनिट स्थापित करेंगे। ये बात कही गई है इस ग्रुप के द्वारा। और इसमें यह भी कहा गया कि इस इकाई में क्या होगा कि जो सैन्य प्लेटफॉर्म्स है, जो डिफेंस प्लेटफॉर्म है, जो मंच है, उसको सहायता प्रदान करने के लिए जो भी आवश्यक क्या होंगे कि इसमें जो भी आवश्यक कह सकते हैं कि सेंसर है, जो महत्वपूर्ण इलेक्ट्रॉनिक्स जो पार्ट्स हैं, उनको खास तौर पे उत्पादित किया जाएगा, उनका निर्माण किया जाएगा। कंपनी अभी तक इस सुविधा के स्थान और फैसले का निर्धारण नहीं किया है। ये सामान्य सी बात है कि भारत में कौन सा स्थान होगा जहां पर कह सकते हैं कि ये इकाई स्थापित की जाएगी, इस पर अब विचार विमर्श किया जाएगा, देखा जाएगा कि कहां पर स्थापित करना सबसे फायदेमंद है वो दोनों देशों के लिए सुरक्षा के दृष्टिकोण से, तो वो स्थान अभी तय किया जाना बाकी है। फ्रांसीसी जो विमान निर्माता कंपनी जो डसाल्ट एविएशन है, इसने भी क्या है कि राफेल लड़ाकू विमानों और नागरिक विमानों के संचालन के लिए, आप जानते होंगे कि उत्तर प्रदेश में जेवर में क्या है कि नया एयरपोर्ट स्थापित किया जा रहा है और वहीं पर क्या है कि ये जो डसाल्ट एविएशन जो कंपनी है, इसने विमान और नागरिक विमानों के संचालन के लिए उत्तर प्रदेश के जेवर में पूर्ण रखरखाव, ओवरहाल और मरम्मत सुविधा के निर्माण के लिए पहले से ही भूमि का अधिग्रहण कर लिया है। तो कह सकते हैं कि France की ये जो एविएशन की कंपनी है, पहले से क्या है कि भारत में अपना स्थान चुन चुकी है, जिससे कि अगर जो भी जुड़ी हुई ज़रूरतों की आवश्यकता पड़ेगी वो उसे संचालित करेगी। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं इम्पोर्टेंट कंपोनेंट की कि France और भारत के बीच में जो भी सहयोग, जो भी पहल पर चर्चा की जा रही है, उसमें महत्वपूर्ण कौन-कौन से घटक है। तो देखिए, France ने भारत के साथ मिलकर पनडुब्बी के लिए मानव रहित उपसतह और हवाई प्रणाली या पानी के नीचे के ड्रोन विकसित करने का भी फैसला किया है। इसके अलावा वह काउंटर स्वार्म ड्रोन और सशस्त्र जो ड्रोन है उस तकनीक को विकसित करने में भारत का सपोर्ट करेगा। ये कुछ कह सकते हैं कि कंपोनेंट है, इसको थोड़ा सा डिटेल में हम देखते हैं। जो महत्वपूर्ण कह सकते हैं कि क्षेत्र है जहां दोनों देश मिलकर सहयोग करेंगे उसे और उस पर आर एन डी करेंगे, रिसर्च एंड डेवलपमेंट करेंगे। उन घटकों की बात कर ले, उन क्षेत्रों की बात करें तो देखिए, पहला जो है वो उन्नत प्रौद्योगिकी और धातु विज्ञान है। ठीक है, इसमें यह कहा गया है कि दोनों के बीच में जो अभी तक डायलॉग हुआ है उसके अनुसार सबसे जो मुख्य आकर्षण है वो यही सेक्टर है, उन्नत सामग्री और धातु विज्ञान पर दोनों के बीच में साझा सहयोग। और ख़ास तौर पे ये महत्वपूर्ण भी है क्योंकि कहा जाता है कि वर्तमान में जो नागरिक या उड्डयन जो कह सकते हैं कि प्लेन है, उनके जो इंजन है, उसके जो पार्ट है, उसकी कुंजी यही कह सकते हैं कि उन्नत जो सामग्री है या फिर कह सकते हैं कि जो धातु विज्ञान है वो उसकी कुंजी है, यानी मूल मंत्र है। और इसी के लिए क्या है कि दोनों के बीच में ये सहयोग का प्रमुख क्षेत्र है। France भारत को उच्च स्तरीय प्रौद्योगिकी को आत्मसात करने में सहायता करेगा, विशेष रूप से सैन्य और नागरिक विमान इंजन दोनों के लिए प्रमुख घटकों की फोर्जिंग और कास्टिंग में। यही नहीं, ये जो ज्ञान है हस्तांतरण भारत के लिए महत्वपूर्ण रक्षा क्षेत्रों में अपनी विनिर्माण क्षमताओं को आगे बढ़ाने के लिए महत्वपूर्ण होगा। दूसरा जो पहलू है वो है मानव रहित प्रणालियों का सहयोगात्मक विकास। ये दूसरा सेक्टर है जिसमें कहा गया है कि जो साफरान ग्रुप है इसकी योजनाओं के अलावा क्या है कि भारत क्या करेगा कि भारत और France ने पनडुब्बियों के लिए पानी के नीचे के जो ड्रोन है उसके सहित मानव रहित उपसतह और सतह और हवाई प्रणालियों को संयुक्त रूप से विकसित करने पर सहमति व्यक्त की है। तो पहला जो है वो क्या है कि सेफ्रन ग्रुप के साथ एक बड़ा असाइंड हुआ है। उसके बाद क्या है कि दो दूसरा घटक है वो मानव रहित प्रणालियों का सहयोगात्मक प्रयास है और दोनों देश काउंटर स्वार्म जो ड्रोन तकनीक है और जो सशस्त्र ड्रोन के विकास पर भी खास तौर पे एक दूसरे का सहयोग करेंगे। चलिए अब बात कर लेते हैं कि ये जो भारत और France के बीच में विभिन्न स्तरों की जो वार्ता हो रही है, जो डायलॉग हो रहा है, आखिर इससे भारत को क्या लाभ प्राप्त होगा। तो देखिए, व्यापक स्तर पे दोनों देशों के बीच में जो सुरक्षा सहयोग है वो विकसित होगा और इसके तहत अगर देखें तो जो साइबर सुरक्षा है, अंतरिक्ष में जो सैन्य अनुप्रयोग है, इसके सहित संवेदनशील जो सुरक्षा मामले हैं उस पर ये दोनों देश एक दूसरे का सहयोग कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि ये पहली बार होगा, इससे पहले भी क्या है कि भारत और France के बीच में कई सारे सैन्य जो सामान है उन पर या सैन्य से जुड़ी जो भी सामग्री है उस पर पहले से भी कई सारे एग्रीमेंट हुए हैं, तो ऐसा नहीं है कि ये पहली बार हो रहा है। और भारत और फ्रांस ने संयुक्त रूप से सैन्य उपग्रहों को लॉन्च करने और हैमर मिसाइल जैसे स्टैंड ऑफ हथियारों को सह विकसित करने पर भी कह सकते हैं कि मदद मिलेगी। तो ये भारत के लिए महत्वपूर्ण रूप से लाभकारी होगा। इसके अलावा जो रक्षा इलेक्ट्रॉनिक सुविधा है उसको स्थापित करने का जो सफरान का निर्णय है वो भारत के रक्षा विनिर्माण जो पारिस्थितिकी तंत्र है उसके लिए एक प्रमुख मील का पत्थर भी साबित होगा। यही नहीं, ये संयंत्र सैन्य अनुप्रयोगों के लिए सेंसर और आवश्यक जो इलेक्ट्रॉनिक्स पार्ट्स हैं उसका उत्पादन करने में भारत की मदद करेंगे। ये जो कदम है भारत के रक्षा क्षेत्र में फ्रांस की मौजूदा जो उपस्थिति है उसको और मजबूत करेगा। दोनों देशों के बीच में जो वैश्विक सुरक्षा पर जो सहयोग है उसे एक ऊंचाई पर ले जाएगा। तो इस तरह से क्या है कि ये जो डायलॉग है इस तरह से भारत के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्योंकि पूरा जो मामला है वो कहाँ से जुड़ता है, ये फ्रांस से जुड़ता है। तो थोड़ा सा फ्रांस के बारे में भी बेसिक जानकारी ले लेते हैं। अगर हम बात करें कि फ्रांस की जो भौगोलिक अवस्थिति है वो कहाँ पर है, तो देखिए इसके लिए आपको विश्व मानचित्र पर आना होगा और उसमें भी आपको आना होगा यूरोप महाद्वीप में। यहीं पर आएंगे तो आपको फ्रांस देखने को मिलेगा। तो ये क्या है कि ये आपका फ्रांस है और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ से जो प्राइम मेरिडियन लाइन है वो भी गुजरती है। ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसके अलावा अगर बात करें कि फ्रांस की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो किन देशों से लगती है, तो कई सारे देश हैं जिनसे क्या है कि फ्रांस की अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है, ये निम्नवत है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो पश्चिम यूरोप में स्थित ये एक महत्वपूर्ण देश है। इसका जो क्षेत्रफल है वो एक बड़ा एरिया कवर करता है और यहाँ पर इंग्लिश जो चैनल है इसे यूनाइटेड किंगडम से अलग करता है। अब थोड़ा सा इस मैप के बारे में भी और डिटेल से देखते हैं। ये क्या है कि ये फ्रांस का, आप देखिए ये क्या है कि फ्रांस का लार्ज मैप है और यहाँ पर अगर आप देखेंगे जो महत्वपूर्ण अवस्थितियाँ हैं उनको अगर आप देखेंगे तो दो तीन चीज़ें आपको देखना है। सबसे पहली बात कि आखिर फ्रांस की राजधानी कहाँ पर है, तो देखिए अगर उत्तर में आप जाएंगे तो फ्रांस के उत्तर में यहीं पर आपको जो पेरिस है ये फ्रांस की राजधानी है। हाल ही में यहाँ पर ओलंपिक खेलों का आयोजन हुआ था, तो ये प्लेस भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसके अलावा यहाँ पर एक दो महत्वपूर्ण कह सकते हैं कि आपको पर्वत देखने को मिलेंगे। अगर पर्वतों की बात करें तो देखिए इसके पूर्वी क्षेत्र में आएंगे तो यहाँ पर एक महत्वपूर्ण पर्वत आपको देखने को मिलेगा जिसका नाम है जूरा पर्वत। ये देखिए ये जूरा पर्वत है और इसका जो विस्तार है ये उत्तर से दक्षिण की तरफ है। साथ ही क्या है कि मुख्य रूप से ये चूना पत्थर से बना हुआ पूरा एक समानांतर कटक है, इस कारण से ये खास तौर पे चर्चा का विषय बना हुआ रहता है। इसके अलावा पेरेनीज पर्वत को देखेंगे तो दक्षिण में आएंगे तो इसके पेरेनीज पर्वत आपको देखने को मिलेगा। यही नहीं, इसके अलावा भी यहाँ पर कई सारे पर्वत आपको देखने को मिलेंगे। जैसे यहाँ पर अगर उत्तर पूरब में आएंगे तो यहाँ पर एक महत्वपूर्ण पर्वत आपको देखने को मिलेगा, बासजेस पर्वत ये देखने को मिलेगा मुख्य रूप से। ये क्या है कि ग्रेनाइट और बलुआ पत्थर की चट्टानों से निर्मित ये पर्वत है। इसके अलावा यहाँ पर प्राइम मेरिडियन जो लाइन है वो भी गुजरती है। इससे जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण जानकारी भी आप देख सकते हैं, जैसे पेरेनीज जो पर्वत है उसके लिए आप देख सकते हैं, उससे जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं वो आप देख सकते हैं। तो ये जो पर्वत है खासतौर पे France और स्पेन के बीच में एक प्राकृतिक सीमा बनाता है और पेरेनीज जो पर्वत श्रृंखला है ये पश्चिम में बिस्के की खाड़ी से लेकर पूर्व में भूमध्य सागर तक फैली हुई है। इसके अलावा गरन जो बेसिन है वो भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। यहाँ पर जो महत्वपूर्ण अन्य लोकेशन है उसमें पेरिस बेसिन है, मैसिफ जो सेंट्रल है, जो लॉयर घाटी है, लॉयर नदी की जो पूरा बेसिन है वो आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो इस तरह से हमने देख लिया कि आखिर ये पूरा मामला है क्या, इससे जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उन पर भी हमने चर्चा कर ली। आज की चर्चा पर एक प्रश्न भी देख लेते हैं। प्रश्न क्या है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला स्टेटमेंट है, असलेस मैदान उत्तर पूर्वी France में, असलेस मैदान पश्चिम में वासजेस जो पर्वतमाला है और पूर्व में जो राइन नदी है उसके बीच में अवस्थित है। दूसरा स्टेटमेंट है कि इस क्षेत्र की विशेषता इसकी समतल भूदृश्यता, जिसमें जलोढ़क सीढ़ीदार मैदान और बाढ़ के मैदानों की एक श्रृंखला अवस्थित है, ये है। दूसरी बात करें तो जो फ्रांसीसी आल्प्स है ये देश के दक्षिण पूर्वी भाग में स्थित है और फ्रांसीसी आल्प्स मध्य यूरोप में फैली बड़ी अल्पाइन पर्वत श्रृंखला का एक महत्वपूर्ण खंड है। तो इस तरह से ये स्टेटमेंट दिए गए हैं। ये आपसे पूछा जा रहा है कि उपर्युक्त कथनों में से कौन सा से कथन सही है, है। विकल्प दिए गए हैं केवल एक, दो, केवल दो और तीन, केवल तीन और एक, दो और तीन। तो इस तरह से हमने देख लिया कि आखिर ये पूरा मामला था क्या और इससे जुड़े हुए जो भी महत्वपूर्ण पहलू थे उन पर भी हमने चर्चा कर ली। तो आज के एपिसोड में इतना ही। नए एपिसोड में एक नए विषय के साथ फिर मिलेंगे, तो आप हमारे साथ बने रहें। इसके लिए धन्यवाद।